मसालों के अंदर अगर देखा जाए तो सभी मसालों के अंदर आज उपरी सरों पर हलका हलका दबाव देखने को मिल रहा है लगातार पिछले कुछ दिनों से धनिये में जबरदस तेजी देखने को मिली धनिये के साथ जीरे में भी करिदारी लोटती हुई नजर आई और हल्दी भी अपनी खुश्बू भी खेरती हुई नजर आई लेकिन आज उपरी सरों पर हल्दी के अंदर जहां मुनाफ़ा वसूली देखने को मिल रही है तो वहीं जीरा काफी पॉजिटिव होता दिखाई दे रहा है निर्यात मांग बढ़ने लगे है जिसकी वज़ा से जीरे की कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है लगातर हमने अपने इस चैनल के माध्यम से आपको बताया है कि जीरे की कीमते अगर 16,000 के उपर सस्टेल करती है तो उसमें तेजी बन सकती है और आज आप देखिए जीरे की कीमते 16,500 के उपर निकल चुकी है अब उमीद की जारी कि 16,800 से लेकर 17,200 तक जीरे की कीमते एक बार उपर में जाती हुई दिखाई दे सकती है इसलिए जीरे के अंदर भी छुट-पुट खरिदारी की तरफ जाया जा सकता है वहीं धनिये की बात करें तो धनिये के अंदर जबरदस तेजी आ चुकी है 87,000 के पास हम धनिये को कारोबार करता हुआ देख चुके है अब उपरी स्तरों पर थोड़ा सा मुनाफ़ा वसूली आती हुई नजर आ रही है लेकिन अभी भी मंडियों के अंदर अराइवल्स कम है और खरिदारी देखने को मिल रही है अब उमीद की जा रही है कि धनिया 9,000 से 9,500 तक का भी स्तर दिखा सकता है यानि हल्दी को छोड़ दे तो धनिया और जीरा दोनों ही कॉमोडिटी के अंदर तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है और इन दोनों कॉमोडिटी के अंदर अभी उपरी स्तर छूते हुए नजर आ सकते है अगर जीरा 16,000 के उपर सस्टेन रहता है 16,500 से तो मिझे लगता है कि आने वाले दिनों में 17,000 से 18,000 का भी सर जीरा दिखा सकता है तो आने वाले दिनों में जीरे और धनिये के अंदर तेजी बनी रह सकती है जबकि हल्दी थोड़ी सी सुस्ती के साथ कारोबार करती हुई दिखाई दे सकती है